अभी अभी आपने बहुत ज़बरदस्त बात कही है कि महामहिम राष्ट्रपति द्वारा जो है एक गलत तरीके से प्रस्तुत किया गया बाबा साहब को।
देखो, आपने उनका स्पीच आपने सुना होगा तो आप देखिए कि बी एन राव के उनका उल्लेख किया कि उनने ये सब स्ट्रक्चर बना के रखा था। उसका इस तरह की लाइन आना, ये बाबा साहब अम्बेडकर को, बाबा साहब अम्बेडकर की मेहनत को, बाबा साहब अम्बेडकर की सोच को पीछे लाने का काम शुरू हुआ है, ऐसा हमें लगता है। आज तक कई महामहिम राष्ट्रपति देश में बने, लेकिन संविधान के बारे में जब भी बात आई तब बाबा साहब अम्बेडकर के सिवा दूसरे का किसी ने नाम नहीं लिया। जिस तरह से आरएसएस और राज्य के महामहिम राज्यपाल ने भी कि बाबा साहब अम्बेडकर को भूल जाओ, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं दाल में काला है, पूरी दाल काली करने का इनका काम शुरू हुआ है। और ये ऐसे मंच के आधार पर बाबा साहब अम्बेडकर के विचारधारा के लोगों में इस बात को वस्तुस्थिति रखना ये मेरा काम था और मैंने रखा।
आपने एक बात कही कि निजीकरण हो रहा है और निजीकरण की वजह से तमाम जो आरक्षण है वो खत्म हो जाएगा। निजीकरण न सिर्फ आरक्षण खत्म करेगा बल्कि तमाम नौकरियां खत्म कर देगा और जो नौकरियों की जो एक चाह थी लोगों में वो भी खत्म होने से शायद बच्चों का मनोबल भी टूटेगा। तो लेकिन कांग्रेस पार्टी इस पर आंदोलन क्यों नहीं करती?
देखो, हमने देखो, हम अभी आपने देखा होगा कि आ, आ, अदानी कंपनी का एक बड़ा भांडाफोड़ जो हुआ है, जिसमें एलआईसी और बैंकों में झूठे पेपर दिखाकर आ, बड़े पैमाने में कर्जा लिया गया है और अब ये सब पैसा आम आदमी का अब वो प्रॉब्लम में आया है, लोग भयभीत हो गए हैं। और ऐसे समय में पार्लियामेंट में जब हमारे नेता राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी और राज्यसभा में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी ये सब बात को रख रहे, लेकिन सरकार उस पर बात करने को भी तैयार नहीं। सरकार क्यों अदानी को, अदानी ग्रुप को पीछे डाल रही है? जनता में जो भय है वो निकालने की कोशिश क्यों नहीं कर रही है? वास्तविकता क्यों सामने नहीं ला रही है? तो ये सब प्रश्न खड़े होते हैं। इस सब बातों को मायना रखता है, क्योंकि जो नीयत अंग्रेजों की थी कि लोगों को आर्थिक कमजोर करो, लोगों को गुलाम बनाओ, क्या केंद्र की सरकार इस तरह से वो उनकी नीयत है? क्या जनता का पैसा लूट, उनके मित्रों के आधार पर लूट कर देश को, देश की जनता को गरीब बनाकर उनको गुलाम बनाना चाहती है? और इसलिए ये सब सवाल यहाँ पे खड़े होते हैं।
जी जी तो इस वक्त जो स्थितियां हैं देश की, क्या आपको लगता है कि संविधान रहेगा या एक तरह से खत्म एक तरह से खत्म हो चुका है?
देखो, मैं एक छोटा सा मैं एक छोटा सा उदाहरण दिया आपको। जिस तरह से आपने देखा होगा कि मैंने आ, कोरोना के कोरोना के इसमें जिस तरह से जो बीमारी हुई थी और उसके आधार पर वो महामारी में जो वैक्सीनेशन देने का काम हुआ और उसमें सरकार ये कहती कि हमारी जवाबदारी नहीं, वो अगर गलत है तो जो जो मर गए हैं उनके बारे में हमें सिंपत्ति है, लेकिन उसकी जवाबदारी हमारी नहीं। तो इसका मतलब है कि हमारा संविधान कहता है कि देश के हर इंसान की जीवित की रक्षा करना ये सरकार की दायित्व बनता है और सरकार ही उस दायित्व को स्वीकारने को तैयार नहीं है। दूसरा एक महत्व का इशू है, आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि केंद्र सरकार बार बार हमारे में हस्तक्षेप कर रहा है।
यानंतर
कॉलोनियलिज्म जैसा एक जो सब्जेक्ट है उसमें सरकार मंत्री सरकार ये चाहती है कि जजेस वो इनके हिसाब के बने और एक एक जस्टिस ने धर्माधिकारी करके उन्हें एक बात रखी और कहा कि अगर सरकारी जस्टिस की नेमणूक करेंगी तो जब ये लोगों के ऊपर गुने दाखिल होंगे, कुछ होंगे, तो क्या इनने जिन लोगों को इनके सिफारिश से जो लोग जज बने वही लोग न्याय देंगे?
उपासक डॉक्टर धर्मरश्मी गौतम यांना विनंती करतो की त्यांनी उपस्थित उपासक उपासिका यांना उद्बोधन करावे. डॉक्टर धर्मरश्मी गौतम यांना विनंती करतो की त्यांनी उपस्थित उपासक उपासिका यांना उद्बोधन करावं.
ऐसा नहीं हो सकता। जो संवैधानिक व्यवस्था के आधार पर जो कॉलोनियलिज्म बना हुआ है, जस्टिस की जो नियुक्तियाँ जो होती है उसका जो नियम बना है उसके आधार पे हो, और केंद्र सरकार वो नहीं चाहती है तो न्याय व्यवस्था को भी ख़त्म कर लिया।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा महाकारुणिक भगवत समृद्धि को सूरत में कॉन्फ्रेंस के लिए
आज जो चौथा स्तंभ जो हमारा है वो भी बीजेपी स्तंभ बन चुका है, वास्तविकता लोगों के सामने नहीं लाने दे रहे हैं।
उपस्थित पूजनीय भिक्षु संघ को मेरा वंदन करते हुए परम पूज्य बोधिसत्व बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर को नमन करते हुए उपस्थित धर्मबंधुओं
तो दो स्तंभ तो खत्म हो गए। यूपीएससी जैसे परीक्षा में डायरेक्ट आरएसएस के लोगों को जॉइंट सेक्रेटरी रैंक पे अगर लिया जा रहा है तो ये भी प्रशासन की भी हालत खराब हो गई है।
संयमी
तो तीन स्तंभ को तो ख़त्म कर चुके हैं, तो फिर अब देश का संवैधानिक व्यवस्था का ढांचा बचा कहाँ है, ये सवाल हम पूछते हैं।
आज देश के छत्तीसवें संस्थापना दिवस पे हम संयम वृद्धाश्रम के अध्यक्ष पूजनीय संयम के रूप में हार्दिक अभिनंदन आभार व्यक्त कर कि आपने इस अवसर पे हमको यहाँ पे निमंत्रण दिया और हमको दो पल बोलने के लिए यहाँ पे अवसर दिया।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। बहुत बहुत धन्यवाद दर्शकों। इस वक्त हमारे साथ नाना पटोले जी थे, जो कि आपने देखा कि उन्होंने साफ-साफ कहा है कि संविधान एक तरह से खत्म हो चुका है। जिस प्रकार के संवैधानिक जो संस्थान है वो ख़त्म किए जा रहे हैं, एक एक करके ख़त्म कर दिए गए हैं, वो अब आ, नहीं बचा है।